हेलो दोस्तों, मैं अनुराग आपका अपने परिवार amit study 11 में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 50 विलोम शब्द, हिंदी के 50 विलोम शब्द। उम्मीद करता हूं एसएससी जीडी में इससे बाहर प्रश्न नहीं जाएगा। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं, एक एक करके सभी विलोम शब्द को याद करते हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला विलोम शब्द दिया गया है अंत। अंत का विलोम होता है आदि। आदि। नेक्स्ट है आविर्भाव। आविर्भाव का विलोम शब्द होता है तिरोभाव। आप लोग एक एक करके नोट करते जाइएगा और अच्छे से याद कर लीजिएगा, इससे बाहर प्रश्न नहीं जाएगा, ये मैं फिर कह रहा हूँ एक बार। आशीर्वाद। आशीर्वाद का होता है साप। अगला प्रश्न है अंश। अंश का होता है पूर्ण। अंश का मतलब होता है कि हिस्सा, अंश मतलब हिस्सा, तो उसका होता है विलोम शब्द पूर्ण। अकाल। अकाल का होता है सुकाल। नेक्स्ट है उत्पत्ति। उत्पत्ति का होता है विनाश। नेक्स्ट है प्रातः। प्रातः का होता है संध्या।
थोड़ा इधर देखिए।
अगला है अद्यतन। अद्यतन का मतलब होता है नया, तो इसका विलोम शब्द हो जाएगा पुराना, अर्थात पुरातन, तो इसका होगा पुरातन। नेक्स्ट है अनुकूल। अनुकूल का होता है प्रतिकूल, तो इसका हो जाएगा प्रतिकूल। नेक्स्ट है अपमान। अपमान का विलोम शब्द क्या होता है? अपमान का विलोम शब्द होता है सम्मान।
कहानी।
नेक्स्ट है अपेक्षा। अपेक्षा का विलोम शब्द होता है उपेक्षा। दोस्तों इस बार काफ़ी अच्छा मौका है आप लोगों के सामने, 24,000 पद, और इस बार जो है एसएससी ने अपने पैटर्न में भी चेंज किया है। चेंज ये हुआ है कि 80 प्रश्न इस बार एक घंटे में सॉल्व करने हैं आप लोगों को। इसका भी हम लोग सोल्यूशन निकालेंगे और बताएंगे कि किस तरह से अटेम्प्ट करना है आप लोगों को। तो इसके लिए भी एक सेशन दिया जाएगा आप लोगों को, ये बताया जाएगा कि किस तरह से आपको जो है अटेम्प्ट करना है, किस तरह से आपको सिलेक्शन लेना है। तो फिलहाल के लिए इस पर नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कनिष्ठ। कनिष्ठ का विलोम होता है ज्येष्ठ या वरिष्ठ। तो कनिष्ठ का या तो ज्येष्ठ या वरिष्ठ।
नेक्स्ट है कुमार्ग। कुमार्ग का होता है सन्मार्ग। नेक्स्ट है क्रय। क्रय का होता है विक्रय। क्रय विक्रय सुना ही होगा आप लोगों ने। ध्वंस का होता है निर्माण। शांति, शांति का होता है उपद्रव, अर्थात हम लोग इसमें उपद्रव ना कह के अशांति लिख सकते हैं। नेक्स्ट है खिलना। खिलना का मतलब जिसे गुलाब है, जिसे कोई पुष्प होता है खिलना, उसके बाद मुरझाना, तो खिलना का होता है मुरझाना। गुरु, गुरु का क्या होता है? गुरु का होता है शिष्य। इसके बाद है कृतज्ञ। कृतज्ञ क्या क्या होता है? कृतज्ञ का होता है कृतघ्न। कृतज्ञ मतलब मानने वाला, उपकार को मानने वाला, उसे कहते हैं कृतज्ञ। और कृतघ्न होता है जो किए गए उपकार को ना मानता हो, अर्थात उसे हम कृतघ्न कहते हैं, कृतघ्न। निर्मल, निर्मल का क्या होता है? अर्थात निर्मल का मलिन, निर्मल का मलिन। न्यून, न्यून का मतलब कम और न्यून का होता है अधिक। इसके बाद है परिश्रम। परिश्रम का होता है आलस्य, आलस्य। तो दोस्तों एसएससी जीडी के लिए बस पूरी तरीके से मेहनत करने में जुट जाइए और amit study 11 आपके साथ लगातार बना रहेगा जब तक कि एसएससी जीडी की परीक्षा नहीं हो जाती है, तब तक की सारी न्यूज़, सारी खबरें amit study 11 आपको देता रहेगा। और सारी क्लासों का टाइम टेबल शेड्यूल तैयार कर दिया गया है और बराबर आपके लिए, आप एसएससी जीडी के लिए प्रॉपर क्लासें दी जा रही हैं। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आलस्य। आलस्य का जो होता है वो होता है उधम। अंतर्मुखी, अंतर्मुखी का होता है बहिर्मुखी। इसके बाद है उत्कर्ष। उत्कर्ष का होता है अपकर्ष। उसके बाद है उत्कृष्ट। उत्कृष्ट का क्या होता है आप लोग बताइए। उत्कृष्ट का होता है निकृष्ट।
निकृष्ट। उसके बाद है निष्क्रिय। निष्क्रिय का क्या होता है? निष्क्रिय का होता है सक्रिय। निष्क्रिय का होता है सक्रिय। उसके बाद नेक्स्ट है अग्रज। अग्रज का मतलब बड़ा, अग्रज का होता है अनुज। नेक्स्ट है अत्यधिक। अत्यधिक का विलोम क्या होता है? अत्यधिक मतलब ज्यादा, अत्यधिक का होता है स्वल्प। उसके बाद है अनुभवी। अनुभवी का अनुभवहीन होता है, अनुभवहीन। कटु, इसके बाद है कटु। कटु का होता है मधुर। कटु का मतलब होता है कड़वा, और कड़वा का विलोम होगा मधुर। इसके बाद है कठोर। कठोर का विलोम शब्द होता है कोमल। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है निंदा। निंदा का क्या होता है? निंदा का होता है स्तुति, स्तुति। नेक्स्ट है आज्ञा। आज्ञा का क्या होता है? आज्ञा का होता है अवज्ञा। नेक्स्ट है कुदध। कुदध का क्या होता है? कुदध का होता है शांत। नेक्स्ट है नस्वर। नस्वर का क्या होता है? नस्वर का होता है शाश्वत। नेक्स्ट है नास्तिक। नास्तिक का क्या होता है? नास्तिक का होता है आस्तिक। नास्तिक का होता है आस्तिक। इसके बाद है साक्षर, निरक्षर, साक्षर। इसके बाद है निरक्षर। निरक्षर का क्या होता है? साक्षर। इसके बाद है गृहस्थ। गृहस्थ का क्या होता है? गृहस्थ का होता है सन्यासी। नेक्स्ट है निर्माण। निर्माण का विनाश। नेक्स्ट है घात। घात का क्या होता है? घात का होता है प्रतिघात। घात का होता है प्रतिघात। नेक्स्ट है क्षणिक। क्षणिक का शाश्वत। नेक्स्ट है प्रकाश। प्रकाश का होता है अंधकार।
प्रकाश का विलोम का अंधकार होता है। न्याय का अन्याय। नेक्स्ट है सज्जन, सज्जन का होता है दुर्जन। नेक्स्ट है योग्य, योग्य का अयोग्य। नेक्स्ट है उचित, उचित का होता है अनुचित। नेक्स्ट है सरस, सरस का होता है नीरस। नेक्स्ट है सदाचार, सदाचार का होता है दुराचार। नेक्स्ट है उपकार, उपकार का होता है अपकार। नेक्स्ट है हिंसा, हिंसा का अहिंसा। उम्मीद करता हूं सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, take care, bye bye, मिलते हैं अगले सेशन में।